हेलो दोस्तों, welcome to my video. दोस्तों आज हम आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं आज़ाद वीज़ा के बारे में। आखिर में आज़ाद वीज़ा क्या होता है और आप जब कतर के अंदर आते हैं आज़ाद वीज़ा में तो दोस्तों क्या वो आज़ाद वीज़ा होता है और कौन सा वीज़ा को आज़ाद वीज़ा बोला जाता है। और दूसरी बात दोस्तों की बहुत सारे एजेंट लोग आपको बोला होगा कि आज़ाद वीज़ा में कतर जाने के लिए, जैसे कि इंडिया से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, श्रीलंका से और फिलीपींस से, कई सारे कंट्री से। उस टाइम दोस्तों आपका एजेंट तो बोलेगा कि आज़ाद वीज़ा में जाने के लिए कतर पर। दोस्तों क्या आपको कतर जब आते हैं आज़ाद वीज़ा में तो क्या आपको अच्छा काम मिल सकता है? और जब आप आते हो आज़ाद वीज़ा में कतर, आपको मालूम नहीं होता, मालूम नहीं चलता कि आज़ाद वीज़ा आखिर में क्या है। तो दोस्तों आप कैसे आईडी लगा सकती है और कतर आने के बाद आप दूसरी कंपनी में कैसे जा सकते हो। तो दोस्तों ये सब जानकारी आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगा दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे दोस्त जो कतर आते हैं आज़ाद वीज़ा में और कतर आने के बाद बुरी तरह से फंस जाते हैं। फिलहाल अभी तो कतर में जो वीज़ा है अभी ओपन तो नहीं हुआ है आज़ाद वीज़ा, अभी सिर्फ ओपन वीज़ा ओपन हुआ है, पर बहुत जल्द ही कतर में जो वीज़ा है, जो Qatar visa open होने जा रहा है। आज़ाद वीज़ा भी ओपन होगा, विजिट वीज़ा भी ओपन होगा और फैमिली वीज़ा भी ओपन होने जा रहा है। तो इसी दौरान दोस्तों आप लोगों के साथ और आप लोगों को जानकारी होना चाहिए कि अगर आप एजेंट के झांसा में पड़कर कतर आते हो आज़ाद वीज़ा में तो बुरी तरह से फंस सकते हो। तो दोस्तों यही चीज़ आप लोग के साथ आज हम शेयर करने वाला हूँ कि अगर आप कतर आते हो तो कैसे आप मालूम करें कि आज़ाद वीज़ा वास्तव में इस वीज़ा को बोला जाता है। तो यही पूरी जानकारी आप लोग के साथ शेयर करूंगा दोस्तों। इसीलिए आप सब हमारे चैनल पर अभी तक नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल घंटी को दबाइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके दोस्त भी आज़ाद वीज़ा में ना आए और वो लोग भी आज़ाद वीज़ा से बच सकते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं और बताते हैं कि वास्तव में आज़ाद वीज़ा क्या है। दोस्तों आज़ाद वीज़ा एक ऐसे वीज़ा को बोला जाता है जो इधर जो कंपनियां होते हैं, जो कपिल होते हैं, वीज़ा वो लोग रिलीज करता है, पर वो लोग क्या करते हैं, जब कतर आप आते हो तो उस दौरान आपको एनओसी दे देता है। दूसरी बात दोस्तों, आज़ाद वीज़ा एक मल्टी एंट्री वीज़ा है। दोस्तों अगर आप कतर आते हो आज़ाद वीज़ा में तो उस दौरान आपको चेंज लेटर ऑलरेडी दे देगा वो। और उस दौरान 3 महीना का समय आपके पास होता है दोस्तों। 3 महीना के अंदर अगर आप वीसा लगाते हो, दूसरी कंपनी में जाते हो तो सही है। अगर 3 महीना के अंदर आपका नबील भाग गया, आपका नबील अच्छा नहीं है, आपको वो चेंज लेटर NOC दे दिया है, तो उस दौरान आपको घर भी जाना पड़ सकता है अगर आपको कतर के अंदर काम नहीं लगा तो। तीसरी बात, अगर आपका कपिल अच्छा है, आप बाहर काम ढूंढ के कर सकते हो खुद से, तो उस दौरान आप आईडी लगा सकते हो। वो भी एक साल के वैलिडेट होता है आईडी में, वो भी आईडी आपको 3 महीना के अंदर लगाना पड़ता है। तो दोस्तों 3 बात है इसमें। तो अगर आप नया आदमी है, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, कतर फर्स्ट टाइम अगर आप आ रहे हो तो दोस्तों आज़ाद वीसा में ना आइए, क्योंकि अगर आप कतर आते हो आज़ाद वीसा में और आपको मालूम नहीं है कैसे काम करना है, कौन से नबील के पास जाना है, कैसे चेंज लेना है, दोस्तों उस दौरान आप बुरी तरह से कतर में फंस सकते हो। क्योंकि दोस्तों बहुत सारे कंपनी क्या करते हैं, आज़ाद वीसा में तो आते हैं उसका आदमी, पर इधर आने के बाद वो NOC दे देता है। जब NOC देने के बाद आपके पास 3 महीने का टाइम होता है, क्योंकि 3 महीने में ज़रूरी नहीं है कि आपको जॉब भी लग सकता है, क्योंकि आप नया होते हो। क्योंकि कतर अगर आप आते हो उस दौरान सब जितने सारे जो कंपनी जो कतर के अंदर है सबको एक्सपीरियंस आदमी चाहिए। उस दौरान आपके पास एक्सपीरियंस नहीं रहेगा तो दोस्तों वो नहीं लेगा आप अपने कंपनी में। तो इसी दौरान दोस्तों आज़ाद वीसा में ना आइए और एजेंट के जो झांसा में जो पड़ते हैं आप लोग, आज़ाद वीसा में जाओ अच्छा पैसा कमाओगे, उधर 1 लाख से 2 लाख महीना कमा सकते हो। तो दोस्तों जो एजेंट लोग हैं वो आपको फंसा भी सकते हैं और अच्छे रकम उठा करके आपको बुरा हाल में लेके जा सकते हैं दोस्तों। इसीलिए आज़ाद वीसा में कतर के अंदर नहीं आना है दोस्तों। और आप लोग टेंशन ना करिए दोस्तों, क्योंकि बहुत जल्द वीसा खुलने वाला है, फैमिली वीसा और वर्क वीसा भी बहुत तेज़ी से शुरू होगा अब, क्योंकि वर्क वीसा अभी भी खुला है पर इतने स्टार्टिंग नहीं है दोस्तों, बहुत कम अप्रूव हो रहा है दोस्तों। आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर हम अगले वीडियो में मिलेंगे दोस्तों, फिर कुछ नया अपडेट्स लेके दोस्तों। बाय बाय दोस्तों।